Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan, class six maths chapter five exercise five point five का हम देख रहे हैं question one. Which of the following are models for perpendicular lines? Perpendicular lines के लिए इनमें से कौन सा मॉडल है? The adjacent edges of a table top. तो टेबल टॉप का जो एडजेसेंट एज होता है, जैसे कि ये सपोज करो ये टेबल टॉप है, ठीक है, इसके जो टॉप टेबल की ऐसी होती है ना, तो एडजेसेंट एजेस यानी कि अगल बगल वाले, एक ये वाला और एक ये वाला, क्या ये 90 डिग्री बना रहे हैं? तो हमें तो दिख रहा है कि हाँ ये 90 डिग्री बना रहे हैं। तो आप क्या लिखेंगे? यस, the adjacent edges, क्योंकि देखो अगल बगल वाले हमने बना के देख लिए कि जो एडजेसेंट एजेस हैं किसी भी टेबल के, adjacent edges of a table top are models of perpendicular line. तो भाई ये मॉडल्स हैं परपेंडिकुलर लाइंस के, परपेंडिकुलर लाइंस। नेक्स्ट है the lines of a railway track. Railway track की लाइंस कैसी होती हैं? रेलवे ट्रैक इस तरीके से जाता है ना, ऐसे ऐसे, तो क्या ये परपेंडिकुलर हैं? नहीं, ये परपेंडिकुलर नहीं है। तो आप लिखेंगे no lines of railway track. Railway track की जो लाइंस हैं, lines of railway tracks are parallel, वो तो पैरेलल होती हैं, पैरेलल लाइंस होती हैं रेलवे ट्रैक की। रेलवे ट्रैक की लाइंस क्या होती हैं? पैरेलल होती हैं, parallel to each other. Next देखते हैं लाइन सेगमेंट फॉर्मिंग एल। अब ज़रा देखो एल कैसे बनता है, एक स्ट्रेट लाइन होती है और एक ऐसी लाइन होती है, तो ये तो प्रॉपर 90 डिग्री ही है। तो आप लिखेंगे yes, two line segments, two line segments of L are the model, two line segments of L are the model for perpendicular lines. तो हाँ भाई ये मॉडल होता है परपेंडिकुलर लाइंस के लिए, are the model for perpendicular lines. D देखते हैं क्या है, लेटर वी। तो ये तो भाई सीधा नो है, है ना, ये देखो वी, कुछ परपेंडिकुलर थोड़ी ना कोई बन रहा है, तो इसमें आप लिख दोगे नो, ये नहीं है, ठीक है। तो डी वाला नो हो जाएगा, ये येस हो जाएगा, ये नो हो जाएगा और ये येस हो जाएगा।
अब सेकंड क्वेश्चन है, let P Q be the perpendicular to the line segment X Y. तो अब मैं ये वाला रब कर दूँ, यहाँ पर रब कर देते हैं और फिर इसके नीचे हम लोग बनाते हैं। होपफुली आप लोगों ने ये सारा नोट कर लिया होगा। तो रब कर देते हैं इसको। अब क्वेश्चन नंबर टू देखिए, let P Q be the perpendicular to the line segment X Y. तो कैसे बनाएंगे? पी क्यू एक लाइन है, इस तरीके से जा रही है वो, पी क्यू लाइन सेगमेंट है और वो परपेंडिकुलर है एक्स वाई के, तो पी क्यू परपेंडिकुलर है एक्स वाई के, तो ऐसे करके ये बनेगा, P Q is perpendicular to X Y. ठीक है, let P Q and X Y intersected point A. तो ये दोनों कहाँ पर मिल रहे हैं? ए पॉइंट पर मिल रहे हैं, ऐसा बोला गया है। What is the measure of P A Y? तो पी ए वाई इसका क्या मेजर होगा? क्या दिख रहा है आपको? 90 डिग्री दिख रहा है ना, तो जो इसका मेजर होगा वो होगा 90 डिग्री। तो आप लिखेंगे इस तरीके से, since P Q is perpendicular, ये परपेंडिकुलर का साइन होता है, perpendicular to X Y, therefore P A Y is equals to 90 degree. तो पी ए वाई क्या है? पी ए वाई 90 डिग्री के बराबर है। तो इस तरीके से हमारा डायग्राम ड्रॉ होगा। पी क्यू हमें बोला था कि भाई देखो परपेंडिकुलर है एक्स वाई के, तो ये वाला क्या होगा? ये वाला हमारा इस तरीके के डायग्राम में 90 डिग्री बनेगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, there are two set square in your box. आपके बॉक्स में दो सेट स्क्वायर हैं। सेट स्क्वायर कैसे होते हैं? देखिए एक तो ऐसा करके दिखता है, है ना, इस तरीके से, है ना, इस तरीके से दिख रहा होता है ना सेट स्क्वायर, जो दो ट्रायंगल जैसे होते हैं ना, एक बड़ा ट्रायंगल होता है, एक छोटा ट्रायंगल होता है। तो आपके ज्योमेट्री बॉक्स में दो सेट स्क्वायर हैं। फिर what are the measure of the angles that are formed at the corner. तो कॉर्नर पे जो एंगल्स बन रहे हैं उनका आपको मेजरमेंट बताना है कि भाई ये जो एंगल्स बन रहे हैं ना, इनका मेजर कितना है, तो आपको भाई उनको मेजर करना पड़ेगा। फिर आपको बताना है do they have any angle measure that is common. तो क्या इसमें कोई भी एंगल ऐसा है जो कि कॉमन है? तो जब भी देखो ट्रायंगल बनता है ना, तो एक 90 डिग्री तो उसमें कोने पे कई बार मोस्टली बन ही जाता है, तो इसमें भी बनता है। तो हाँ कॉमन है। तो एक बड़ा है तो बड़े वाले के जो एंगल्स बनते हैं तो उसमें एक 60 होता है और एक होता है 30, और ये जो छोटा वाला आपका होता है सेट स्क्वायर उसमें 45 और 45 डिग्री के वो होते हैं। तो हम इस तरीके से लिख देंगे। तो आप यस बताएंगे कि ए वाला जो है उसके मेजर है 30 degree, 60 degree and 90 degree. दूसरा जो है बी वाला उसमें 45 डिग्री है, 45 डिग्री है और 90 डिग्री है।
तो इसका मतलब आप लिखेंगे yes they have a common angle. तो हाँ, उनका एक कॉमन एंगल होता है। Yes they have common angle of measure, और उसका मेजर क्या होता है कॉमन एंगल का? ऑफ मेजर 90 डिग्री, जो ठीक है 90 और 90 दोनों में कॉमन है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया। इस तरीके से आपके जो सेट स्क्वायर है आपके ज्योमेट्री बॉक्स में उसका मेजर बताना है। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, ये जो डायग्राम आपके सामने है ना, इसको आपको स्टडी करना है। इसमें हमें बताया गया है कि जो लाइन एल है, यानी कि ये वाली जो लाइन है, ये परपेंडिकुलर है एम के, इस वाली लाइन के। फिर अब हमें बताना है क्या सी ई और ई जी बराबर हैं। तो सी ई कौन सा वाला है, ये देखो सी ई ये और ई जी, क्या ये बराबर हैं? तो स्टडी करने के बाद देखते हैं। इसमें हमें ये बोला गया है, देखो ये यहाँ से ज़ीरो से वन, वन से टू, थ्री, फोर, यानी कि सबकी जो मेजर है वो क्या है, वन यूनिट या फिर आप वन सेंटीमीटर मान सकते हैं। सबके बीच का गैप वन सेंटीमीटर है। तो अब हमें गैप पता लग गया, तो हम देखते हैं सी और ई के बीच का कितना गैप है। तो वन सेंटीमीटर इतनी यहाँ से यहाँ तक और वन सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ तक, यानी कि टू, टू सेंटीमीटर या फिर टू यूनिट का गैप है। ई और जी, ई से लेकर जी तक ये भी टू यूनिट का गैप है। तो क्या सी ई और ई जी बराबर हैं? तो हाँ, हम कहेंगे यस। इस तरीके से आप लोग लिख देंगे। मैं ये रब कर रही हूँ यहाँ पर। अब क्वेश्चन नंबर फोर हम देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो ए पार्ट है उसका आंसर हमारा यस में आएगा। और क्यों? क्योंकि भाई देखो वो बिल्कुल बराबर बन रहे हैं। तो इसमें आप लिखेंगे यस, सी ई भी जो है वो टू यूनिट के बराबर है और ई जी भी जो है वो भी टू यूनिट्स के ही बराबर है। तो इसलिए सी ई और ई जी दोनों आपस में इक्वल है। तो हमारा ए पार्ट हो गया। बी पार्ट में हमें बोला गया है does P E bisect C G. Bisect का मतलब होता है काटना। तो क्या पी ई, पी ई क्या है? पी ई ये और सी जी, सी जी है ये। क्या पी ई सी जी को बाइसेक्ट कर रहा है? हाँ, तो देखो बाइसेक्ट मतलब काटना, तो यस ये बाइसेक्ट कर रहा है। आप लिखेंगे yes P E bisects C G, P E C G को बाइसेक्ट कर रहा है।
Identify any two line segments for which P E is perpendicular bisector. तो बताओ पी ई किसके लिए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब होता है जो बिल्कुल 90 डिग्री में बाइसेक्ट कर रहा होता है, यानी कि 90 डिग्री एंगल बना करके काट रहा होता है। तो पी ई, पी ई कौन सी वाली लाइन है? पी ई ये वाली लाइन है। Identify any two line segments जो कि line segments for which P E is perpendicular bisector. P E perpendicular bisector है, बताओ किस किस के लिए? तो बहुत सारी लाइंस के लिए ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बन रहा है। आप लिख सकते हैं बी जी और डी एफ। कैसे देखो, बी जी, बी से लेकर के जी तक है ना, ये इस तरीके से इसको काट रहा है। डी और एफ इसको भी ये काट रहा है। तो भाई ये जो पी ई है ना, ये वाला जो पी ई है, ये बहुत सारी लाइंस को काट रहा है। अब है नेक्स्ट हमारा आर these true, क्या ये ट्रू है? ए सी क्या एफ जी से बड़ा है? तो ए सी यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, यानी कि टू यूनिट है, और F G, F G one unit है, ठीक है। तो आपको डी वाला अगर मैं लिखूँ तो ए सी क्या है? ए सी जो है वो टू यूनिट के बराबर है, और एफ जी ये जो है ये वन यूनिट के बराबर है, तो इसलिए ए सी जो है वो एफ जी से बड़ा है। तो ये बात तो बिल्कुल सही है, तो यानी कि फर्स्ट वाला ट्रू है। अब नेक्स्ट जो है सी डी क्या जी एच के बराबर है? तो देख लेते हैं। सी जी जी एच के बराबर है क्या? सी जी, सी जी कितनी यूनिट कवर कर रहा है? वन टू थ्री फोर। तो सी जी क्या है? सी जी किसके बराबर है? सी जी जो है भाई वो फोर यूनिट्स को कवर कर रहा है। ये फर्स्ट हो गया। Second part, C G four units को कवर कर रहा है, और जी एच, जी एच तो भाई सिर्फ एक ही यूनिट को कवर कर रहा है। सी जी फोर को कर रहा है और जी एच सिर्फ एक यूनिट को कवर कर रहा है। इसका मतलब है कि सी जी तो जो है वो जी एच से बड़ा होगा, तो जो सी जी है वो जी एच से बड़ा होगा, और ये तो इक्वल बता रहा है, तो ये हमारे पास आ जाएगा कि फॉल्स है ये वाला तो, है ना। क्यों? क्योंकि जी एच, जी एच तो ये है, और अच्छा सी जी नहीं है, सॉरी मैंने सी जी का पढ़ लिया था, सी डी है ये, सॉरी सॉरी सॉरी, ये भी वन यूनिट है, हम्म, मैंने सी डी की जगह सी जी पढ़ लिया था, ये ट्रू है। क्यों? सॉरी, ट्रू इसलिए है क्योंकि सी डी एक ही यूनिट है। Yes, B C, B C, अब बी सी कौन सी वाली यूनिट है देखो, बी सी यानी कि ये वाली, और ई एच, ई एच बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो ई एच बड़ा है, हाँ भाई ये बात भी ट्रू है, तो यानी कि ये तीनों के तीनों ट्रू है। सॉरी मैंने सी डी की जगह सी जी देख, पता नहीं कैसे देख लिया था, तो सारे के सारे ये ट्रू हैं क्योंकि देखो ई एच कितना बड़ा है यहाँ से और बी सी, बी सी ये एक यूनिट है और ये तीन यूनिट है, तो इसलिए ट्रू है। तो ये हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। Thank you.